हेलो, नमस्कार, वनकम, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही channel Magnet Brains I I T J E E and NEET में। मेरा नाम है सत्यम शर्मा और हम पढ़ रहे हैं motion in one dimension, यानी कि लेक्चर्स आपके सामने आते जा रहे हैं। आज हम उसकी DPP सॉल्व करेंगे जो कि DPP नंबर वन होने वाली है हमारी। इसमें हमने लेक्चर नंबर वन यानी कि जो इंट्रोडक्शन हमने पढ़ा था, इसमें हमने एवरेज speed की बात की थी, एवरेज velocity की बात की थी, displacement distance की बात की थी, velocity speed की बात की थी, उसके कुछ क्वेश्चंस होंगे। साथ ही साथ जो हमने नेक्स्ट लेक्चर देखा था, नेक्स्ट लेक्चर इसमें हमने पढ़ा था इंस्टेंटेनियस speed को, इंस्टेंटेनियस velocity को, acceleration को, एवरेज acceleration को, इंस्टेंटेनियस acceleration को, इन सारे के सारे कंसेप्ट्स को मिलाकर हमने सारे क्वेश्चन इस DPP में डाले हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चंस हैं, बहुत ही इजी टॉपिक्स थे, क्योंकि अभी आपने इक्वेशन ऑफ motion नहीं पढ़ा है तो लेवल उतना बढ़ेगा नहीं, धीरे धीरे करके हम क्वेश्चंस का लेवल बढ़ाएंगे। देखिए, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है मैं आपसे करना चाहता हूं कि लोग बच्चे बोलते हैं कि DPP में सर और क्वेश्चन डाल दीजिए, DPP में आप ये भी कर दीजिए, DPP में आप वो भी कर दीजिए। देखो, एक फॉर्मेट होता है चीज़ों का। DPP क्यों बनाई गई है आप उसका महत्व समझो। जब आप कोई लेक्चर देखते हो, लेक्चर से पढ़ते हो, तो DPP आपको ये बताती है कि आपने जो लेक्चर से सीखा क्या वो क्वेश्चंस आप सॉल्व कर पा रहे हो लेक्चर की नॉलेज से। ये काम होता है DPP का, ठीक है ना। अब कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो अच्छे लेवल के हो होते हैं, हो सकता है लेक्चर देखने के बाद आपसे वो क्वेश्चन ना बने, क्योंकि उसमें थोड़ा सा कुछ रिलेटिविटी का कंसेप्ट होता है। मतलब अगर आप एक कंसेप्ट है, दूसरा कंसेप्ट है, उसको आप रिलेट करते हो, तब जाके आपसे प्रैक्टिस क्वेश्चन बनते हैं। तो यहाँ पर जो magnet brains ने आपके लिए फॉर्मेट बनाया हुआ है, हम आपको DPP में वैसे क्वेश्चंस देते हैं जो आपको लेक्चर से रिलेट करें, लेक्चर में आपने जो पढ़ा है उससे वो क्वेश्चन आप बना पाए। फिर साथ ही साथ जब हम आपका प्रैक्टिस क्वेश्चन कराते हैं तब हम आपको देते हैं अच्छे क्वेश्चंस, है ना। फिर जब आप अच्छे क्वेश्चंस करके सीख जाते हो तो हम आपके कराते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, तो वहां धमाधम क्वेश्चन करने लग जाते हो। देखो, चाहने के लिए तो मैं भी क्या कर सकता हूं, DPP में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डालकर दे दूं, दस क्वेश्चन मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के प्रीवियस ईयर के डाल दिए, हो गया, बन गई DPP. लेकिन आपकी प्रैक्टिस कहां गई बीच की? आप प्रीवियस ईयर कर रहे हो क्वेश्चन, बस इतना काफी है? नहीं नहीं नहीं, अगर रैंक अच्छी लानी है तो मेहनत अच्छी करनी पड़ेगी। सिर्फ पास होना है तो फिर आप यही फंडा अपनाओ कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाकर बस चुपचाप कर लिए और कोई एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करी। ऐसा नहीं करना है। हमें पता है हमें आपके लिए क्या करना है, तो प्लीज आप उस पर भरोसा रखें और हमारे साथ जुड़े रहें। तो चलो, आज के लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले आप जो जो बात मैं हमेशा आपको बताता हूं वो बता देता हूं कि नीट का कोर्स मॉड्यूल हमने इस तरीके से डिजाइन किया है कि आपकी जो प्रिपरेशन है उसका बेस बहुत स्ट्रांग हो जाए, है ना। इतने क्वेश्चन आपकी आंखों के सामने से निकल जाए कि आपको कहीं और जाने की जरूरत ना पड़े। अच्छा, यहाँ पर आपको टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन वीडियोस दिए जाते हैं, उसके साथ DPP प्रोवाइड की जाती है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो आपको DPP डाउनलोड करनी है magnet brains dot com की वेबसाइट पर जाकर। ओके, फिर अगर आपको DPP बन जाती है तो वेल एंड गुड, नहीं बनती है तो उस DPP का वीडियो सोल्यूशन भी आपके सामने आता है। चैप्टर वाइज एमसीक्यूज आपको कराए जाते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको कराए जाते हैं, डाउट सॉल्विंग सेशन आपके होते हैं, वीकली टेस्ट पेपर आपके दिए जाएंगे आपको। और साथ ही साथ देखो, आ, अब हमने जो डाउट सेशन आपके लिए चालू किया है, वीकली डाउट सेशन, उसमें डाउट पूछे कैसे, बार बार बच्चे लाइव में पूछते हैं मुझसे कि डाउट कैसे पूछे। भाई जो आप लेक्चर देख रहे हो ना, जैसे ये लेक्चर मेरा आपके सामने आया है, इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में जब आप जाओगे तो आपको आस्क your doubt की एक लिंक मिलेगी। क्या मिलेगी? आस्क your doubt की एक लिंक मिलेगी। आपको उस लिंक पर जाना और अपने क्वेश्चन पूछ लेना है। वो क्वेश्चन सीधे मेरे पास आ जाएंगे और हम उसको लाइव में डिस्कस कर लेंगे। अच्छा, chapter wise one shot revision आपको दिया जाएगा और फिर टेस्ट सीरीज टेस्ट सीरीज की व्यवस्था भी आपके लिए की जा रही है, जहां पर आप अपना परफॉर्मेंस जज कर पाएंगे कि आपकी प्रिपरेशन कैसी चल रही है बाकी बच्चों के कंपैरिजन में। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। बहुत बेसिक क्वेश्चन है, आओ। नी मैं ऑस कर दिंदा तेरे लक नू जब मेरा बस चलदा। चलो, a body covered a distance of L meter along a curved path. अच्छा, body covered a distance of L meter along a curved path of quarter circle, ठीक है। The ratio of distance to displacement, quarter circle बोला है, क्वार्टर सर्कल कुछ ऐसा, ठीक है ना, okay. Quarter circle of radius R. ये है पॉइंट ए, ए से आपने चलना चालू किया और आप कहां पहुंच गए, बी पॉइंट पर पहुंच गए। तो distance अगर आपको निकालना है तो लेंथ ऑफ the path आपको निकालनी पड़ेगी, यही आपका distance होगा, यही आपका क्या होगा, distance होगा। क्या आपको ये बात समझ में आई? क्या इसमें आपको कोई कंफ्यूजन है? नहीं सर। कैसे निकालेंगे distance? अगर ये पूरा सर्कल होता, अगर ये पूरा सर्कल होता, पूरा सर्कल होता तो इसके सरकमफ्रेंस पर हम चलते हैं। अगर ए से चलते और घूमकर ए पर आते तो एक सर्कल कंप्लीट कर लेते हैं हम, मतलब हम टू पाई are distance चल रहे थे। हाँ सर, लेकिन यहाँ पर हम उसका एक चौथाई ही चल रहे हैं। This is the one fourth part, no, पूरे सर्कल का this is one fourth one fourth part, मतलब आप टू पाई are का वन फोर्थ चल रहे हो। अच्छा सर ठीक है, तो उस हिसाब से जो distance हुआ, उस हिसाब से जो distance हुआ वो क्या होगा, टू पाई are का वन बाय फोर, ठीक है, यानी कि टू टू जा four pi r by two. समझे कि नहीं समझे? समझ गए सर, ठीक है। अब बात करते हैं displacement की। नी मैं ऑस्कर, ये गाना मैंने सुन लिया है तो अभी मेरे जबान पे चढ़ गया है, अब गाऊं तो आप थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना। displacement, ए और बी के बीच में शॉर्टेस्ट distance क्या है? ए और बी के बीच में शॉर्टेस्ट distance क्या है? This is the shortest distance between A and B. मानते हो कि नहीं मानते? हाँ सर, तो आसान है निकालना। कैसे? This is R, this is R, this is R, this is R, this is R root two, obvious सी बात है, हाँ कि ना? हाँ सर, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो displacement कितना आ गया? Are root two आ गया। अब इसमें ज्यादा बातचीत करने की जरूरत हमको वैसे भी नहीं है। रेशियो निकालना है आपको distance टू displacement का। distance को मैं कैपिटल डी बोल देता हूँ, displacement को मैं एस बोल देता हूँ। तो मैं डी बाई एस कर रहा हूँ, कितना आएगा? Pi r by two, pi r by two, और ये हो जाता है are root two. Are से आर कट गया, आर से I R cut गया, कितना आया? Pi upon two root two, pi upon two root two option में है, option number A is your answer. ठीक है, आई बात समझ में? चलिए देखो, dpp में हम इतना डिस्कशन नहीं करेंगे क्योंकि हमको क्वेश्चन सॉल्व करना था, हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। I hope मैं आपको जितनी बातें बता रहा हूं आपको यही सॉल्व यही समझ में आ जा रही है जैसे जैसे मैं क्वेश्चन सॉल्व करते जा रहा हूं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, old man goes for A morning walk morning walk on a semi circular track. अब सेमी सर्कुलर हो गया, वहां क्वार्टर सर्कल था, यहाँ सेमी सर्कल हो गया। Okay, of radius forty metre. आओ सेमी सर्कुलर ट्रैक बना लूं जरा फोर्टी मीटर का। लो भाई, यहां से चालू किए, यहां पहुंच गए, सेमी सर्कुलर ट्रैक, ठीक है ना। ओके, ये कितना हो जाएगा, अगर ये रेडियस are है तो ये भी कितना हो जाएगा, आर हो जाएगा, ठीक है ना। और रेडियस की वैल्यू फोर्टी मीटर आपको ऑलरेडी दी गई है, ठीक है। If he starts from one end of a track, this is point A, जहां से हमने स्टार्ट किया है, and reaches to other end B, इस पॉइंट पर पहुंच गया है, यह है other end B. Okay, the distance covered by the man and his displacement will respectively be. फिर distance और displacement का क्वेश्चन है, तो अगर आपसे मैं बोलूँ कि चलो अच्छा displacement निकाल के बताओ, S is displacement, मेरे लिए S क्या है, displacement है, D क्या है, distance है, है ना। ये चीज आप समझ कर चलिएगा। चलो अगर मुझे बोले displacement निकाल कर बताओ, तो A से बीच के बीच में जो शॉर्टेस्ट distance होगी वही मेरा displacement होने वाला है। So this is my displacement, this is my displacement S, और ये कितना होगा, ये होगा R plus are के बराबर, यानी कि अस्सी मीटर के बराबर। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। तो S is nothing but eighty metre. बात करें अगर distance की, distance क्या होगा, distance is the ये ये लेंथ, इस लेंथ का जो मेजरमेंट होगा वही क्या कहलाएगी, distance कहलाएगी। और ये कितना होगा, टू पाई are का आधा, ये कितना होगा, टू पाई are का आधा, टू से टू कट गया, यानी कि फोर्टी पाई के बराबर। किसके बराबर, फोर्टी इंटू पाई के बराबर। चलो <clears throat> क्या क्या पूछा है, पहले पूछा है distance कवर्ड और फिर पूछा है displacement will be will respectively be the distance covered by the man and his displacement. अच्छा, तो पहले distance बताना है, तो distance मतलब forty into pi, forty into pi, तो फोर्टी इंटू मैं थ्री पॉइंट वन फोर होता है, मैं थ्री लेकर चलता हूं तो कितना आ जाएगा, वन ट्वेंटी समथिंग आ जाएगा। तो वन ट्वेंटी के आसपास वाली वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी, distance हो जाएगी। तो one twenty six metre is your distance, है ना। और अस्सी मीटर क्या है आपका displacement है। तो पहले वो distance पूछ रहा है फिर displacement पूछ रहा है, तो वन ट्वेंटी सिक्स एट्टी हो जाएगा आंसर, वन ट्वेंटी सिक्स eighty. जल्दी जल्दी में ये मत मार देना, ये गलत हो जाएगा। ये displacement है और ये distance है, उसने पूछा है पहले distance और बाद में displacement, ठीक है। ओके नेक्स्ट, इजी क्वेश्चन थे दोनों। Next, a particle moves along the x axis in such a way that its x coordinates varies with time as this, what will be its initial velocity? अब यहाँ पर आपको displacement का वेरिएशन दिया है टाइम के साथ और आपसे पूछ रहा है velocity बता दो। तो आपको पता है, इतना पढ़ चुके हैं हम, इतना पढ़ चुके हैं हम कि जो velocity होगी, जो velocity होगी वो क्या होगी भाई, dx by dt, instantaneous velocity. और वो इंस्टेंट क्या बता रहा है, इनिशियल velocity, मतलब टाइम क्या होना चाहिए, जीरो। इनिशियल velocity मतलब टाइम क्या होना चाहिए, जीरो। तो आपको t is equals to zero पे निकालना है velocity, याद रखना। पहले dx by dt करके देखते हैं कितना हो जाएगा, जीरो माइनस फाइव प्लस छः दूनी बारह टी, छः दूनी बारह टी।
ठीक है ना। T is equal to zero put करना है। जैसे ही आप t is equal to zero put करोगे कितना आ जाएगा, minus five metre per second, ये velocity आ गई। चलो अब जरा पुराने हम अपने टेक्निकल बचपन में चलते हैं। टेक्निकल बचपन का मतलब यह है कि अभी अभी हमने जो सीखा है उसको जरा रिवाइज करते हैं। अगर आपकी velocity नेगेटिव में आ जाए, पहले तो आप मुझे ये बताओ कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट का मोशन आपको जज करना हो कि ऑब्जेक्ट किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, आप किस चीज को देखोगे? displacement को देखोगे, acceleration को देखोगे कि velocity को देखोगे? मैं क्वेश्चन फिर से रिपीट कर रहा हूं, मेरी आंखों में देखो, देखो बहुत सीरियसली पढ़ो, फटाफट dpp सॉल्व करना है और बहुत सारी चीजें हमको आगे भी बात करनी है अपने लेक्चर्स में। अच्छा, मैंने आपसे बोला कि अगर आपको किसी बॉडी का मोशन जज करना हो तो आप क्या देखकर बताओगे कि वो किस डायरेक्शन में मूव कर रही है? क्या देखकर बताओगे? displacement देखकर बताओगे? नहीं। Acceleration देखकर बताओगे? नहीं। मोशन आप किसी बॉडी का तभी बता सकते हो किस डायरेक्शन में है जब आप उसकी velocity को देख पाओ कि वो किस डायरेक्शन में है। जिस डायरेक्शन में velocity होगी उसी डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट का मोशन होगा। तो यहां पर आप देखिए कि आपकी जो velocity है वो negative five metre per second की आ रही है। मतलब अगर आपका ऑब्जेक्ट ये है तो ऑब्जेक्ट की जो velocity है वो इस डायरेक्शन में आएगी फाइव मीटर पर सेकेंड, क्योंकि हम जानते हैं this is the positive direction and this is the negative direction according to our sign convention. ठीक है, ओके, तो आंसर हो गया minus five metre per second. Next, <clears throat> the displacement of a particle moving in one dimensional direction uh, under a force at a time t is given by under root x plus three, where x is in meter and t is in second. The displacement of the particle when its velocity is zero. हमको displacement of the particle निकालना है जब उसकी velocity zero होगी, है ना। तो आपको बोला है velocity पहली बात तो zero करना है, है ना। और जब आप velocity zero करोगे तो पता करो कि वो किस टाइम पर zero हुई है, और जैसे ही आपको टाइम पता चल जाए तो आप उससे क्या निकाल लो, x की वैल्यू निकाल लो, displacement हमको पता चल जाएगा। यहां पर एक चीज है जो आपको ध्यान देनी पड़ेगी, वो है t is equal to under root x plus three, t is equal to under root x plus three. जब भी आप y is equal to m x plus c देखते हो, जब भी आप इक्वेशन देखते हो y is equal to m x plus c, एक बात याद रखना, यह हमेशा डिपेंडेंट वेरिएबल होता है। जनरली ये क्या होता है, डिपेंडेंट वेरिएबल होता है। और ये किस पे डिपेंड कर रहा होता है, इस x पे डिपेंड कर रहा होता है। ये क्या होता है, इंडिपेंडेंट होता है। क्या होता है ये, इंडिपेंडेंट होता है। जैसे अगर मैं बात कर लूं, यहां पर t is equal to under x plus three दिया हुआ, जिसमें t time है और x displacement है। अब आप मुझे बताओ, क्या कभी टाइम जो है वो displacement पे डिपेंड करेगा क्या? कि अगर पार्टिकल चार सेंटीमीटर चल लेगा तो घड़ी में दो बज जाएगा, ऐसा कभी होगा? ऐसा कभी हो सकता है क्या कि अगर पार्टिकल चार सेंटीमीटर चल लेता है तो घड़ी में अपने आप दो बज जाएगा? ऐसा कभी नहीं होगा। टाइम कभी किसी चीज पर डिपेंड नहीं कर सकता, टाइम इंडिपेंडेंट है भाई, वो तो चलता रहेगा, बाकी सारी चीजें अपने आप को एडजस्ट करेंगी टाइम के हिसाब से। तो यहां पर जो इक्वेशन दी गई है t is equal to under root x plus three, ये थोड़ी सी सही नहीं लग रही मुझे, तो मैं इसको थोड़ा रीअरेंज करूंगा। ठीक है, तो मैं इसको कैसे लिखूंगा, t minus three is equal to under root x, दोनों जगह स्क्वायरिंग कर देंगे तो ये हो जाएगा t minus three का whole square is equal to x।
समझे कि नहीं समझे? अच्छा, इसको जरा खोल देते हैं। तो x is equals to a square plus b square minus two a b, t square plus nine minus t। तो ये आपकी एग्जैक्ट इक्वेशन आ गई है जिससे हमें डील करना है। अच्छा, वो पूछ रहा है कि displacement ऑफ the particle बता दो क्या होगा जब velocity जीरो होगी। अच्छा, आपके पास तो x की इक्वेशन है, इससे velocity कैसे निकाल सकते हैं? बहुत आसान है सर, कैसे निकालना है, v is equals to d x by d t. Okay nice. तो इसको डिफ्रेंशिएट करो तो ये हो जाएगा two times of t plus zero minus six, two t minus six, ये velocity की इक्वेशन आ गई। अच्छा, अब वो बोल रहा है कि velocity जीरो होनी चाहिए, बोल रहा है कि नहीं बोल रहा है? ये देखो बोल रहा है। अच्छा, तो मैंने कहा चलो भाई अब velocity जीरो करके देखते हैं तो क्या होगा। तो two t minus six is equal to मैंने जीरो किया तो t की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स बाई टू, यानी कि तीन सेकेंड। कितनी आ गई टाइम की वैल्यू? तीन सेकेंड। ये कौन सा टाइम है? ये कौन सा टाइम है? ये वो टाइम t है जिस पर आपकी velocity क्या हो रही है, जीरो हो रही है। ये टाइम की वो वैल्यू है जिस पर जाकर आपकी velocity क्या हो रही है, आपके बॉडी की, आपके पार्टिकल की velocity क्या हो रही है, जीरो हो रही है। ओके, टाइम आपको पता चल गया। जब आपको टाइम पता चल गया तो आप इस t की वैल्यू x की इक्वेशन में पुट करो और x की वैल्यू निकाल लो, क्योंकि अल्टीमेटली क्वेश्चन में आपको बोला गया है कि displacement कितना होगा जब velocity जीरो होगी। displacement कितना होगा जब velocity जीरो होगी। ठीक है, आओ x की जगह ये पुट कर दो इस इक्वेशन में, ठीक है ना। तो x की value t is equals to three second पर कितनी होगी, आओ देखते हैं। तीन तीन का स्क्वायर प्लस नाइन, सही है कि नहीं? हाँ ठीक है, माइनस सिक्स इंटू थ्री, तो ये हो जाएगा तीन ते का नौ प्लस नौ माइनस छः तिया अट्ठारह, तो नाइन प्लस नाइन, अरे तो ज़ीरो हो गई। ये क्या हो गई? ज़ीरो हो गई। वैसे वो यहाँ से भी देखकर समझ में आ रहा है कि अगर आप t की वैल्यू थ्री रख दोगे तो थ्री माइनस थ्री जीरो हो जाएगा। ठीक है, कोई बात नहीं, आप इससे करो उससे करो, एक ही बात है। तो displacement कितना आ गया भाई? जीरो आ गया जब आपकी velocity क्या है, जीरो है। जब आपकी velocity जीरो है। ये कैसे हो सकता है? ये कैसे हो सकता है कि आपकी velocity जीरो है और तब जाकर displacement भी जीरो है? हो सकता है पार्टिकल यहाँ से स्टार्ट कर रहा हो, जा रहा हो और घूमकर वापस यहीं आ जा रहा हो। अरे भाई पार्टिकल यहाँ से स्टार्ट कर रहा हो, यहाँ तक जा रहा हो, घूम के वापस यहीं आ जा रहा हो, तो displacement जीरो हो गया। उसके बाद पार्टिकल हो सकता है वापस अपनी डायरेक्शन चेंज कर रहा हो, हो सकता है, तो यहाँ velocity भी जीरो हो गई होगी। कुछ भी हो सकता है। देखो मैं बीच में सोच रहा हूँ कि आपके साथ थोड़ा सा कोई ऐसे स्पेशल वीडियो बनाकर आपको थोड़ा ये बताऊं कि अगर आपको कोई इक्वेशन दे दी गई है तो इक्वेशन आपसे बात कैसे करती है, बताती कैसे है कि मोशन क्या हो रहा है, कैसे बताती है, कैसे आपको जज करना होता है। एक सिंगेज में बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपको पता है, उस सिंगेज में जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसको समझाने के लिए उसने कम से कम डेढ़ पेज का यूज किया है उस क्वेश्चन को समझाने के लिए। अब आप खुद सोचो कि वो पढ़कर आपको कभी चीज़ समझ नहीं आएगी, क्योंकि मुझे खुद नहीं आती थी। जब मैं उसको पढ़ता था तो मुझे पढ़ने से समझ में आता ही नहीं था कि ये क्या बोलना चाह रहा है। तो मैं सोच रहा हूँ कि ऐसे जो क्वेश्चंस है ना वो अलग से लेकर आके आपसे डिस्कस करूं, आपको मोशन समझाऊं कि कोई इक्वेशन या ग्राफ आप जब देखते हो तो वो चीख चीख कर आपसे क्या बताना चाहता है कि सुनो मेरे अंदर कैसा मोशन है, सुनो मैं जिस पार्टिकल के मोशन को एक्सप्लेन कर रहा हूं वो पार्टिकल कैसे मूव हो रहा है, सुनो मेरी बात, है ना। बहुत मजा आता है एक बार अगर आपने पढ़ना सीख लिया ना मोशन को, आह वाह शानदार। Next, can a body have uniform velocity. देखो अगर नहीं भी पढ़ना सीखा तो भी आप अगर सॉल्व कर लोगे ना तो आंसर तो आपका आ जाएगा, वो तो मैं आपको सिखा ही रहा हूं। लेकिन अगर उसके साथ एक फील भी आ जाए ना कि वाह यार, कभी कभी होता है, कभी कभी आप क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हो ना, आंसर आ जाता है, लेकिन अगर आपसे कोई पूछ ले ना कि बताओ हुआ क्या है इस क्वेश्चन में, आप नहीं बता पाते, आप सिर्फ क्वेश्चन को सॉल्व कर देते हो। तो मैं वही बोल रहा हूं कि जब आप ग्राफ्स के क्वेश्चंस करते हो, जब आप इक्वेशन ऐसे इक्वेशंस के क्वेश्चंस करते हो तो आपको ना आंसर मिल जाता है, बट आप उसके पीछे की कथा या पीछे की कहानी नहीं सुना पाते कि यार एक्चुअल में ना ये इक्वेशन मुझसे ये बोलना चाह रही थी। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन कहना body have uniform velocity but non uniform speed. हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता। कहना body have uniform velocity but non uniform speed, या speed अगर वेरी करेगी, speed अगर वेरी कर गई तो velocity का मैग्नीट्यूड वेरी कर गया, अगर speed वेरी करेगी तो velocity का मैग्नीट्यूड वेरी कर जाएगा, तो हो ही नहीं सकता कि यूनिफॉर्म velocity हो, तो आंसर हो जाएगा नो। ठीक है ना। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो काम का है, इसको ध्यान से देखो। Can a body have uniform speed but non uniform velocity? Yes, uniform circular motion is the example, uniform circular motion is the example, uniform circular motion is the example. अरे uniform circular motion is the example, uniform circular motion is the example. आप देखो मैं चार पॉइंट लेता हूं, अरे क्या हो गया भाई, ये जो पॉइंट है यहाँ से आप दिखाऊंगा मैं आपको velocity की डायरेक्शन, ये है velocity की डायरेक्शन इस पॉइंट पर, ये है velocity की डायरेक्शन इस पॉइंट पर, और ये है velocity की डायरेक्शन इस पॉइंट पर। चार पॉइंट पर मैंने आपको velocity की डायरेक्शन दिखा दी है। मैंने आपसे ये बोला कि यहाँ पर जो velocity का मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड बोल रहा हूँ, वो पांच मीटर पर सेकेंड है, ठीक है ना। यहाँ पर जो velocity का मैग्नीट्यूड है वो भी पांच मीटर पर सेकेंड है, और यहाँ पर जो velocity का मैग्नीट्यूड है वो भी पांच मीटर पर सेकेंड है। यहाँ पर जो velocity का मैग्नीट्यूड है वो भी पांच मीटर पर सेकेंड है। बात समझ में आई? हाँ सर समझ में आई। लेकिन अगर मैं बात करूं कि velocity सिर्फ मैग्नीट्यूड से थोड़ी ना डिफाइन होती है, velocity को डिफाइन करने के लिए मैग्नीट्यूड भी चाहिए, डायरेक्शन भी चाहिए, डायरेक्शन भी चाहिए। डायरेक्शन हर पॉइंट पर क्या है? अलग अलग है। डायरेक्शन हर पॉइंट पर क्या है? अलग अलग है। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि velocity की डायरेक्शन तो चेंज होती जा रही है, और अगर velocity की डायरेक्शन चेंज हो रही है तो पक्की बात है कि velocity भी चेंज हो रही होगी। क्यों सर? अरे क्योंकि velocity ना जानी जाती है एक तो मैग्नीट्यूड के नाम से और एक डायरेक्शन के नाम से।
दोनों में से अगर कुछ भी चेंज होता है, चाहे मैग्नीट्यूड चेंज हो चाहे डायरेक्शन चेंज हो, velocity में चेंज माना जाएगा। यहाँ मैग्नीट्यूड तो चेंज नहीं हो रहा बट डायरेक्शन चेंज हो रही है, तो आप बोलेंगे कि भैया यहाँ velocity में चेंज है, मतलब acceleration है। लेकिन यहाँ speed कांस्टेंट है, velocity का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है, ठीक है ना। तो a body can have uniform speed, uniform speed but non uniform velocity, बिल्कुल। अच्छा, एग्जाम्पल क्या है? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। ऐसा कहाँ देखने को मिलता है आपको? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में ये चीज आपको देखने को मिलती है, ठीक है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा यस। नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है? State whether the following graph can be seen in nature और not. Yes, no, sometime. अब देखो ग्राफ तो आपने पढ़ा ही नहीं, सबसे पहला एक्सक्यूज, या आप बोलेंगे dpp सर आपने हमको दे दी लेकिन इसमें ग्राफ का क्वेश्चन है, हमको ग्राफ आपने अभी पढ़ाया नहीं है। ठीक है, मानता हूं मैं आपकी बात, लेकिन वही वही बच्चे बोलें बोलेंगे जिनने अपना कॉमन सेंस यूज नहीं किया। ये बहाना वही बच्चे देंगे जिनने अपना कॉमन सेंस यूज नहीं किया। आइए बिना ग्राफ पढ़े भी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। कैसे? State whether the following graph can be seen in nature और not. Answer है नो। क्यों? आंसर है नो। क्यों नो क्यों है? क्योंकि हमको पता है कि speed जो होती है वो हमेशा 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 ग्रेटर देन जीरो होती है। Speed is always positive, greater than और इक्वल टू जीरो हो सकती है, जीरो भी हो सकती है। Speed is always positive, हमेशा क्या रहेगी आपको पॉजिटिव ही देखने को मिलेगी। लेकिन जहां आप ग्राफ देखने जाते हो तो आपको दिखता है कि speed की तो वैल्यू नेगेटिव भी दी गई है, यहाँ पर ग्राफ तो नेगेटिव में भी गया हुआ है, मतलब ये ग्राफ पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर हम इस ग्राफ के हिसाब से चलेंगे तो speed क्या हो जाएगी, नेगेटिव हो जाएगी, जो कि कभी हो नहीं सकता। जैसे distance कभी नेगेटिव नहीं हो सकता। Speed is what? Distance upon time. Speed is distance upon time. तो अगर कभी distance जीरो, distance कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, वैसे ही speed भी कभी नेगेटिव नहीं हो सकती। Very good. Next question. A car travels first half distance between two places with a speed of forty kilometer and the rest half distance with a speed of sixty kilometer. The average speed of the car will be. वो बोल रहा है कि car travels first half distance, पहला half distance उसने travel किया forty kilometer per hour से, और rest half distance मतलब ये half distance और ये half distance बराबर है, ये half distance और ये half distance बराबर है, ठीक है। याद करो कुछ ऐसा केस पढ़ा था हमने, कुछ केस पढ़ा था हमने। मान लीजिए पॉइंट ए है, यहां से आपको जाना है बी तक, यहां से आपको जाना है कहां तक, बी तक। यह है आपका पॉइंट बी, ये पॉइंट है, ये बी पॉइंट, ठीक। इनके बीच की पूरी distance मैंने मान ली टू डी है, ठीक। आपका पार्टिकल चला, चलते चलते कहां पहुंच गया, यहां पहुंच गया। फर्स्ट हाफ distance उसने कवर कर ली we one velocity से, है ना। उसको टाइम लगा कितना, टी वन, और ये फर्स्ट हाफ distance उसने निकाल लिया अपना।
कितना velocity से, we one velocity से, और टाइम लगा उसको T one. Next half distance था वो भी d था, बराबर था, उसने वो निकाला किससे, we to velocity से, उसको टाइम लगा होगा टी टू। चलो बात बात की हो गई खत्म। यहाँ पर हम लॉन्ग मेथड से करेंगे तो आंसर आ जाएगा, कोई गलत बात उसमें नहीं है, लेकिन टाइम हम बचाएंगे ना। हमने पढ़ा था सर, आपने नोट्स जब हमें दिखाए थे, जब आप हमें पढ़ा रहे थे एवरेज speed, तो आपने हमें एक नोट पॉइंट दिखाया था, उसमें लिखा था कि अगर D one is equals to D two is equals to D है, अगर distance जो आपने कवर की है वो बराबर है अलग अलग सेगमेंट में, तो ऑब्वियस सी बात है कि एवरेज speed का जो फॉर्मूला था वो था twice of V one into V two upon V one plus V two, ये फॉर्मूला था। और अगर टाइम सेम होता, मतलब अगर ये जो बॉडी है ये इक्वल टाइम इंटरवल के लिए चलती कि हाफ टाइम की के लिए यहाँ चली, हाफ टाइम टी के लिए यहाँ चली, इक्वल टाइम इंटरवल्स अगर होते तो T one is equals to T two is equals to T अगर होता तो आपकी एवरेज speed क्या होती, तो आपकी एवरेज speed होती V one plus V two by two. याद आया कि नहीं आया? हाँ। यहाँ पर कौन सा केस है, यहाँ पर ये वाला केस वैलिड है, तो आंसर निकाल लो, सटासट आंसर निकाल लो। V average is equals to two times of forty into sixty upon forty plus sixty upon forty plus sixty, ठीक है ना। तो साठ और चालीस सौ, ये हो जाएगा कितना, two into forty into sixty, two into forty into sixty divide by सौ, सौ, एक जीरो कटा, एक जीरो कटा, ये हो गया छः चौको चौबीस दूनी अड़तालीस kilometre per hour, forty eight kilometre per hour is your answer, ठीक है। चलो next question, a table has its minute hand. चलो अच्छा क्वेश्चन देखेंगे। A table has its minute hand four centimeter long. The average velocity of the tip of the minute hand between six A M. Average velocity निकालनी है हमको tip of the minute hand की, सुबह छह बजे से लेके साढ़े छह बजे तक, आधे घंटे में, आधे घंटे में। अच्छा चलो आधे घंटे में। ये घड़ी है भाई, मान लीजिए क्या है, घड़ी है, घड़ी है, बड़ी है, बड़ी घड़ी है, घड़ी बड़ी है, घड़ी बड़ी है, बड़ी घड़ी है, गड़बड़ी है, सर चढ़ी है, नक चढ़ी है, जल्दी पड़ी है, धीरे पड़ी है। <laughs> हाँ तो मैं ये बोला था, क्या करते रहते हो सर आप भी। मैं ये बोला था कि जो मिनट हैंड है वो बोला गया है कि वो चार सेंटीमीटर लॉन्ग है, ऐसा बोल दिया गया। ये हुआ है बारह और ये है छः, तो यहाँ पर जो इसका आर हैंड है वो छः पर दिया है मान लो ऐसा, ठीक है। तो कितना बज रहा है, छः बज रहा है, ठीक, सुबह का छः बज रहा है। और बोला गया कि भाई छः बज के छः बजे से आपने देखना चालू किया और साढ़े छः बज गया, कितना बज गया अब, साढ़े छः बज गया। तो आपका जो मिनट हैंड था वो यहाँ कहीं आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा, मतलब वो आधा चक्कर कंप्लीट कर लेगा। क्या कर लेगा, आधा चक्कर कंप्लीट कर लेगा, ठीक है। Velocity of the tip of the minute hand हमको बताना है, velocity of the velocity of the tip of the minute hand, लंबे वाले कांटे की हमको velocity बतानी है। तो यार हमको तो बस एक फॉर्मूला पता है velocity का, उसमें जो जो चीजें रिक्वायर्ड है अगर मुझे वो मिल गई तो मैं velocity बता दूंगा। वो क्या है, वो velocity is nothing but displacement upon time.
Displacement upon total time जो लगा है टाइम। displacement कितना हुआ पहले तो मुझे ये बताओ कि जब आपका कांटा बारह से घूम के छह पर आया है तो आधे घंटे घूमे क्या आप, क्या आधा घंटा घूमे आप, है ना? टाइम कितना लगा? आधा घंटा लगे, ठीक है। <clears throat> Time कितना लगा? आधा घंटा लगा। तो मैंने पहले टाइम निकाल लिया। अच्छा, मुझे ये भी पता है कि एक घंटे में एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, एक मिनट में साठ सेकंड होता है, तो टोटल थर्टी सिक्स हंड्रेड second होते हैं। वैसे ही आधे घंटे में, हाफ एन आवर में तीस मिनट होते हैं, यानी कि टोटल कितने सेकंड होते हैं? अट्ठारह सौ सेकंड होते हैं। आई बात समझ में? ओके सर, तो मेरे पास टाइम तो आ गया, टोटल टाइम, टोटल टाइम है कितना? अट्ठारह सौ सेकंड, यानी कि आधा घंटा। छह से साढ़े छह तक, जब छह से साढ़े छह जब बजेगा तो आपका कांटा कितना चला जाएगा भैया? आधा चला जाएगा, आधे घंटे चला जाएगा कि नहीं चला जाएगा? हाँ सर, चला जाएगा। ठीक है, displacement कितना दिखा देगा भाई? पहले यहां था, अब यहां आ गया, ये चार सेंटीमीटर है, ये भी चार सेंटीमीटर है, टोटल कितना हो गया? आठ सेंटीमीटर। तो चार प्लस चार इज आठ, तो आठ अपॉन अट्ठारह सौ सेकेंड, ये हो गया सेंटीमीटर अपॉन सेकेंड। ठीक है, इसे सॉल्व करेंगे तो दो चौको आठ, दो इनाम अट्ठारह, ये आ गया, दो दूनी चार, दो चौको आठ, दो पंचे दस, ये आया, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो पंचे दस, तो one upon two two five, one upon two two five, ये velocity आ गई आपकी कितनी? One upon two two five. ठीक है, अगर वन अपॉन टू हंड्रेड होता तो ये तो चार सौ फोर पॉइंट समथिंग समथिंग, तो four point something, four point something, four point four into ten to power minus three मेरे हिसाब से आंसर होना चाहिए किसका? पहले वाली velocity का, four point four into ten to power minus three, है ना। ये मैंने थोड़ा गैस करके निकाला है, four point four into ten to power minus three centimetre per second. चलो ये बात तो हो गई हो गई। आगे वो बोल रहा है क्या? अब वो बोल रहा है कि यार सुनो आगे कि सुबह छह बजे से अब आपको टाइम देखना चालू करना है शाम के साढ़े छह तक। सुबह छह बजे से आपको टाइम देखना चालू करना है शाम के साढ़े छह तक। तो ये कितना टाइम हुआ? सुबह के छह से शाम के छह तक बारह घंटे हो गए। अरे सात आठ नौ दस ग्यारह बारह एक दो तीन चार पाँच छह, बारह घंटे हो गए कि नहीं हो गए? सुबह के छह से शाम के छह तक बारह घंटे हो गए, ठीक है सर। लेकिन वो बोल रहा है कि सुनो सुबह के छह से शाम के साढ़े छह तक देखना है। अच्छा, मतलब आधे घंटे और जाना है, तो टोटल साढ़े बारह घंटे हो गए, है ना। बारह से बारह, छह से छह, सुबह के छह से शाम के छह तक कितना हो गया? बारह घंटा, और साढ़े छह तक आधा घंटा और हो गया, तो साढ़े बारह घंटे हो गए, ठीक है। तो अब मुझे फिर से velocity निकालनी है, यही निकाल दूं, मुझे फिर से velocity निकालनी है, तो velocity का फिर वही फॉर्मूला लिखूंगा मैं, वही फॉर्मूला लिखूंगा velocity का, displacement upon time, displacement upon time.
चलिए <clears throat> okay, displacement कितना हुआ ये छोड़ो, टाइम बताओ कितना हुआ। साढ़े बारह घंटे हो गया सर टाइम। अच्छा, एक घंटे में थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड है तो बारह घंटे में कितने होंगे, ट्वेल्व आवर में कितना होगा बताओ मुझे। थर्टी सिक्स हंड्रेड इंटू बारह यानी कि तिरालीस हजार दो सौ सेकेंड, कितना, forty three thousand two hundred seconds बारह घंटे में। लेकिन यहाँ पर टोटल टाइम कितना लग रहा है, साढ़े बारह, छह से छह बारह, छह से साढ़े छह, आधा घंटा और साढ़े बारह हो गया। चलो आधे घंटे में कितना होता है, अट्ठारह सौ सेकेंड, ठीक है ना। तो टोटल टाइम साढ़े बारह घंटे में कितना हो गया, टोटल टाइम साढ़े बारह घंटे में हो गया forty three thousand two hundred plus अट्ठारह सौ, ठीक है ना। कितना हुआ ये टोटल टाइम, पैंतालीस सौ। displacement देखना है अब हमको। सुबह के छह बजे तक अगर आप देखोगे, सुबह के छह पे कांटा यहाँ पे था मिनट हैंड, ठीक है ना। शाम के छह पे वापस कांटा यहीं आ जाएगा, बारह घंटे घूमने के बाद कांटा यही आ जाएगा, तो displacement जीरो। अरे यहां से चालू किए, यहां से चालू किए, और आपके लिए क्लॉकवाइज क्या होगा, ये होगा ना क्लॉकवाइज ये, हाँ। तो अगर आप बारह बजे से आपका कांटा चालू हुआ तो ऐसे चलेगा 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 चलेगा, वापस बारह पे एक घंटे बाद बारह पे आ जाएगा, displacement जीरो। दूसरे चक्कर में फिर displacement जीरो, ऐसे बारह चक्कर लगने वाले हैं। तो बारह चक्कर में displacement जीरो हो रहा है, है ना। बारह चक्कर में displacement जीरो है, सुबह के छह से शाम के छह बज गए। लेकिन अब उसने आधा चक्कर और लगवा दिया, बोला भैया साढ़े छह तक देखना है अब आपको, तो फिर आपका कांटा आधा घूमेगा, मतलब फिर आठ सेंट फिर चार सेंटीमीटर प्लस चार सेंटीमीटर का displacement होगा। तो यहाँ पर फिर कितना आ जाएगा, ये आठ आ जाएगा, एट सेंटीमीटर और forty five forty five thousand second है ना, ये फोर्टी फाइव हंड्रेड नहीं है, फोर्टी फाइव थाउजेंड होगा। तिरालीस दो सौ प्लस अट्ठारह सौ, देख लें भैया चेक करके, ये तो पता चला कुछ और आ गया, अट्ठारह सौ, forty three thousand two hundred plus अठारह सौ, forty three thousand two hundred plus अठारह सौ, सौ सौ आठ दो दस, एक तीन और एक चार और एक पाँच, हाँ फोर्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है, फोर्टी फाइव थाउजेंड सेकेंड्स। अब आप इसे सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा one point eight into ten to power minus four, one point eight into ten to power minus four centimetre per second. लो भाई, very good. Next next question क्या है, the average speed and average velocity during one complete cycle of radius r will respectively. अब मैं इस क्वेश्चन को समझाने के लिए मुझे आपको बताना चाहिए कि इस क्वेश्चन में क्या हो रहा है। वो बोल रहा है कि एवरेज speed निकालना है, एवरेज velocity निकालना है, complete one cycle of radius r। तो अगर आप एक साइकिल कंप्लीट करते हो पूरी सर्कल की जिसका रेडियस are है, तो ऑब्वियस सी बात है कि जहां से आपने स्टार्ट किया था वहीं आकर खत्म कर रहे हो, तो displacement तो जीरो हो जाएगा। तो एवरेज velocity क्या हो जाएगी, जीरो। तो अगर मैं बोलूँ एवरेज velocity क्या होगी, तो आपकी एवरेज velocity जीरो हो जाएगी। अगर हम एवरेज speed की बात करें, अगर हम एवरेज speed की बात करें तो एवरेज speed कितनी हो जाएगी, टोटल distance ए से वापस घूम के आप आओगे ए पे तो कितना distance निकाल लोगे भैया, टू पाई are, divide करोगे टोटल टाइम लगा टी, तो two pi r by t. तो आंसर क्या हुआ, two pi r by t into and zero, into नहीं, two pi r by t and zero. बहुत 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 बढ़िया, आ जाओ next. A boy covers a distance of A B of two kilometer with speed of ढाई kilometer per hour while going from A to B and comes back from B to A with speed, अच्छा his average speed will be। अब देखो बहुत सारे बच्चों ने दिमाग यहाँ फटाक से लगा लिया होगा, नहीं तो कई बच्चे सोच भी रहे होंगे, कोई बात नहीं है, गलत कुछ भी नहीं है उसमें सोचने में। मुझे इतना समझ में आया कि पहली बार जो आपने distance कवर किया ए से लेके बी तक वो डी है, वो कितना है, डी है। फिर आप बी से गए ए तक, फिर आप कितना distance कवर कर रहे हो, डी distance कवर कर रहे हो। क्या आपका D one is equal to D two is equal to D के बराबर है क्या? हाँ सर बिल्कुल सही। अरे समझ रहे हो कि नहीं? तो यहां पर फिर वही फॉर्मूला आएगा, कहाँ गया, यहां पर फिर वही फॉर्मूला कि अगर distance कवर्ड बराबर है तो यहां पर एवरेज velocity का formula two V one two V one V two upon V one plus V two. चलो लगाओ फॉर्मूला, लगाओ फॉर्मूला। एवरेज निकालना है आपको तो ट्वाइस ऑफ we one, कितने से गए भैया आप, ढाई किलोमीटर है ना पर आवर से, और जब आप वापस गए तो आप गए zero point five kilometre per hour से, divided by V one plus V two, तो ढाई प्लस पॉइंट फाइव, ढाई प्लस पॉइंट फाइव, तो टू इंटू पच्चीस बटे दस इंटू पाँच बटे दस अपॉन थ्री है ना। अच्छा तो हो जाएगा पचम पच्चीस, पाँच दूनी दस, दो से दो कट जाएगा, पाँच दूनी दस, five by two by three, तो हो जाएगा फाइव बाई सिक्स। तो एवरेज velocity कितनी हो जाएगी, एवरेज velocity एवरेज speed क्या पूछा है, average speed is five by six है ना किलोमीटर पर आवर, मतलब वन से कम, वन से कम एक ही ऑप्शन है zero point eight three kilometre per hour. आप बोलोगे सर ये एवरेज speed आ जाती है एकदम से, एवरेज velocity आ जाती है। जब यूनिफॉर्म मोशन होगा, जब स्ट्रेट लाइन मोशन हो रहा होगा एक ही डायरेक्शन में, यूनिफॉर्म मोशन हो रहा होगा, उस केस में एवरेज velocity एवरेज speed एक ही बोली जा सकती है, कंफ्यूज मत होना, ठीक है, okay sir. Next, the displacement x of a particle along a straight line at a time t is given by x is equals to a naught, x is equals to a naught minus a one t plus a two t का स्क्वायर। ओके, acceleration निकालना है तो पहले तो velocity निकालो dx by dt करके। अरे पता है ना ये सब तो याद हो गया होगा। अब displacement की इक्वेशन दी है तो उसको उसको डिफरेंशिएट करो तो velocity की इक्वेशन मिलेगी। अब a naught zero, a naught constant है तो जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा क्या ए वन के बराबर, ये हो जाएगा twice of a two t के बराबर। ये तो velocity की इक्वेशन है। अब acceleration निकालना है तो velocity को एक बार और डिफरेंशिएट कर दो dv by D T, क्या हो जाएगा zero minus zero plus twice of a two. तो आंसर आपके acceleration का क्या आ गया, ट्वाइस ऑफ ए टू। खत्म बात। Next question, फोर पर्सन, अच्छा क्वेश्चन है भाई, थोड़ा सा दिमाग लगेगा, ज्यादा नहीं लगेगा, थोड़ा ही लगेगा। अब four person A B C and D initially at the corners of a square of side L. चलो स्क्वायर बनाऊं पहले तो, मैं क्या बनाऊं, स्क्वायर बनाऊं, ठीक। आगे A B C D, A B C D, initially at the corners of a square of side of D, side of length D। अच्छा स्क्वायर है याद रखना, तो सारी ही साइड की लेंथ डी हो जाएगी। If every person starts moving with same same speed such that uh, each one faces the other person diagonally opposite to him always, the person will meet after। अच्छा, सब एक दूसरे को डायगोनली अपोज करके खड़े हुए हैं, ठीक है। मुझे पता है कि इनके बीच की जो डायगोनल है और इनके बीच की जो ये डायगोनल है, इसकी वैल्यू कैसे निकलेगी, या इनके बीच की distance डी और बी की और ए और सी की कैसे निकलेगी। मुझे पता है ये डी है और ये भी डी है, तो अगर ये डी है ये डी है तो ये पूरा ए सी कितना हो जाएगा, डी रूट टू हो जाएगा। क्या बताओ मुझे, डी रूट टू हो जाएगा? हाँ। बी डी भी क्या हो जाएगा, डी रूट टू हो जाएगा। मैं बोल रहा हूं A C is equals to B D is equals to D root two, D root two, ठीक है। वो बोल रहा है if every person starts moving with same speed v, अच्छा हर जगह से सेम speed v से चलना चालू कर रहे हैं हम, हर जगह से सेम speed v से चलना चालू कर रहे हैं हम। अच्छा, हर जगह से speed क्या है, v v v v, such that each one faces the other person diagonally, okay, opposite to him, the person will meet after। कितने टाइम बाद वो यहां पर मीट करेंगे? चलो मैंने बोला भाई मुझे पता है यहीं कहीं वो मीट करने वाले हैं। क्यों? क्योंकि सबको इतना ही इतना distance ट्रैवल करना है। कितना? इतना, सबको इतना distance ट्रैवल करना है। और ये कितना है, डी रूट टू का आधा, डी रूट टू का आधा। समझ रहे हो कि नहीं? इस पॉइंट का नाम मैं ओ दे देता हूं। तो यहां पे ये बोल सकते हैं हम कि D O is equals to C O is equals to B O is equals to A O is equals to D root two by two. Clear है? अरे हाँ कि ना? हाँ सर एकदम क्लियर है। अच्छे से लिखना हो तो ऊपर रूट टू मल्टीप्लाई कर दो, नीचे रूट टू मल्टीप्लाई कर दो, तो रूट टू रूट टू से टू कट जाएगा, तो डी बाय रूट टू आ जाएगा। कितना आ जाएगा? D by root two. सबको ए को भी d by root two distance cover करनी है, बी को भी d by root two distance cover करनी है, और डी को भी d by root two cover करनी है distance, और सी को भी d root d by root two distance cover करनी है इस ओ पॉइंट पर आने के लिए। हर पार्टिकल की, हर बॉडी की velocity सेम है, उसको जो distance कवर करना है वो भी सेम है, तो टाइम निकाल लेते हैं। टाइम हम यहाँ से निकाल लेते हैं। तो time is equal to distance upon speed. Distance कितना करना है, कवर करना है डी बाय रूट टू, किस speed से करना है, वी से, तो आंसर क्या आ गया, d by root two v is the time, d by root two v is the time.
क्लियर, ये आ गया आपका आंसर, बहुत आसान question. Next, a man goes twenty metre towards north, twenty metre towards north, ठीक है, then thirty metre towards east. अच्छा ट्वेंटी मीटर नॉर्थ, नॉर्थ तो ऊपर होगा ना sir, twenty metre towards north, twenty metre towards north और उसके बाद थर्टी मीटर टुवर्ड्स ईस्ट, तो ये चला गया थर्टी मीटर टुवर्ड्स ईस्ट, है ना। Then it's displacement, अच्छा displacement निकालना है भैया, ये लो भैया displacement निकाल लो। निकालना आसान है क्या? बहुत आसान है sir. Displacement is nothing but thirty का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी का स्क्वायर, थर्टी का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी का स्क्वायर, इसको आप सॉल्व करोगे तो answer thirty six metre something आएगा। क्लियर, बहुत बढ़िया। Next next next, an aeroplane flies four hundred metre north, three hundred metre south and flies twelve hundred metre upward, the net displacement is. देखो यार ये सब बहुत इजी इजी क्वेश्चन है, ये आपको बनने चाहिए। नॉर्थ में जाना है पहले हमको, है ना, तो चार सौ मीटर नॉर्थ गए। अच्छा यहाँ पे नॉर्थ साउथ है, फिर उसके बाद अपवर्ड है, तो बाहर आना पड़ेगा। तो मैं इस बार क्या करता हूँ, नॉर्थ इधर मान लेता हूँ, ठीक है ना। आप थोड़ा अपने दिमाग से समझेंगे कि हम चार सौ मीटर नॉर्थ गए, आगे पीछे ही तो होना है यार। चार सौ मीटर नॉर्थ गए, तीन सौ मीटर पीछे आ गए, तीन सौ मीटर पीछे आ गए, इसी पर इसी पर इसी रास्ते पर तीन सौ मीटर पीछे आ गए, ठीक है ना। तो हम अभी कहाँ पर खड़े हैं, हम अभी कहाँ पर खड़े हैं, अभी हम यहाँ पर खड़े हुए हैं। फिर यहाँ से अपवर्ड जाना है, है ना। आप समझ गए, अपवर्ड मैंने इसलिए ऐसा बना दिया क्योंकि अगर मैं ऐसा नहीं बनाता, नॉर्थ जाता, नॉर्थ के बाद साउथ जाता और अपवर्ड बोलता तो मुझे बाहर आना पड़ता बोर्ड की, तो ये डायग्राम बनाना थोड़ा टफ हो जाता। इसलिए मैंने नॉर्थ ही मान लिया, साउथ ही मान लिया और अपवर्ड मैं अब इधर चला जाऊंगा, ठीक है। तो अपवर्ड में ट्वेल्व हंड्रेड मीटर ऊपर चला गया, अपवर्ड में कितना ऊपर चला गया, ट्वेल्व हंड्रेड मीटर ऊपर चला गया। ये मैंने स्टार्ट किया था यहाँ से, तो बोल रहा है कि displacement बताओ कितना होगा, तो लो भाई displacement निकाल लो यहाँ से, ये distance निकालनी है आपको, ये distance निकालनी है आपको, ठीक है ना। अच्छा ये कितना हो जाएगा, ये सौ हो जाएगा, चार सौ माइनस तीन सौ ये हो जाएगा सौ मीटर, ये बारह सौ मीटर, तो ये कितना आएगा, अंडर रूट बारह सौ का स्क्वायर प्लस सौ का स्क्वायर, ठीक है ना, यही आ जाएगा आपका displacement. अब आप देखो यार, एक एक जो वैल्यू है वो बारह सौ का स्क्वायर है, एक जो है वो सौ का ही स्क्वायर है, मतलब जो फाइनल आंसर आना चाहिए वो बारह सौ के आसपास ही आना चाहिए। अब देखो बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, बारह सौ है, तेरह सौ है, चौदह सौ है, पंद्रह सौ है, पंद्रह सौ नहीं हो सकता, चौदह सौ नहीं हो सकता, तेरह सौ नहीं हो सकता, बारह सौ के आसपास ही आंसर आएगा, बारह सौ से थोड़ी सी ज़्यादा वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि यहाँ बारह सौ के स्क्वायर में सौ का स्क्वायर ऐड होना है, छोटा सा स्क्वायर ऐड होना है, उसका रूट आप निकालोगे तो बारह सौ से थोड़ी सी ज़्यादा वैल्यू ही आएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमने बोला कि आंसर होना चाहिए बारह सौ। एग्जैक्ट कितनी वैल्यू आएगी मुझे भी नहीं पता, लेकिन मेरा दिमाग इतना कहता है कि क्योंकि एक ये मैग्नीट्यूड ज़्यादा है, ये मैग्नीट्यूड कम है, तो जो ओवरऑल आंसर आना चाहिए वो बारह सौ के आसपास ही आना चाहिए, ठीक है। चलो very good very good very good. Next question, An athlete completes one round of a circle circular track of radius in eighty seconds. What will be his displacement at the end of, बहुत ही बढ़िया question, four minute sixty second. बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। समझने की कोशिश करेंगे आराम से, जो भी काम कर रहे हो, पिंकी से बात कर रहे हो और जो लड़कियां हैं वो बबलू से बात कर रही हैं या बिल्लू से बात कर रही हैं, वो छोड़ दे अभी और फटाक से देखें कि क्वेश्चन कैसे सॉल्व हो रहा है। देखो भाई अच्छा क्वेश्चन है। ये एक सर्कुलर ट्रैक है, इस सर्कुलर ट्रैक में मान लीजिए आप चलना चालू करते हैं पॉइंट ए से, आपने इस पॉइंट से चलना चालू किया पॉइंट ए से, एक चक्कर, एक पूरा चक्कर सर्कुलर ट्रैक का आप अस्सी सेकंड में खत्म कर रहे हो। कितने सेकंड में खत्म कर रहे हो? अस्सी सेकंड में खत्म कर रहे हो, ठीक है, ओके सर। इसका मतलब ध्यान से सुनना, ए से लेके वापस घूम के आप ए पर आ रहे हो, है ना, मैं नाम दे दे रहा हूं बी सी डी और ए। अस्सी सेकंड में आपने एक चक्कर कंप्लीट किया तो मुझे दिख रहा है कि बीस सेकंड, बीस सेकंड, बीस सेकंड और बीस सेकंड। कॉमन सेंस से कर रहे हैं क्वेश्चन सॉल्व। बीस बीस चालीस, बीस तिया साठ, बीस चौको अस्सी, अस्सी सेकंड में आप वापस ए पर आ गए। यही वो बोलना चाह रहा है। हाँ, आगे वो वो बोल रहा है what will be his displacement at the end of four minute sixty second. चार मिनट साठ सेकंड बाद displacement बताओ कितना होगा। तो जरा टोटल टाइम देखें, चार मिनट साठ सेकंड होता कितना है, एक मिनट में साठ सेकंड, तो चार मिनट में four into sixty second plus साठ जोड़ दिया तो कितना आ गया दो सौ चालीस सेकंड प्लस साठ सेकंड। ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। अच्छा, अस्सी सेकंड में आप एक चक्कर कंप्लीट कर रहे हो, अस्सी सेकंड में आप एक चक्कर कंप्लीट कर रहे हो। टोटल कितने सेकंड बाद वो displacement पूछ रहा है, तीन सौ सेकंड बाद, तीन सौ सेकंड बाद, है ना। तो मैंने बोला भैया अस्सी सेकंड में एक चक्कर पूरा हो रहा है, अस्सी सेकंड में एक चक्कर पूरा हो रहा है, तो तीन सौ सेकंड में कितने चक्कर पूरे हो जाएंगे? तो तीन सौ डिवाइड बाय अस्सी, तीन सौ डिवाइड बाय अस्सी, ये हमने काटा, कितना आएगा, दो चौको आठ, दो पंद्रह दूनी तीस, हो जाएगा दो दूनी चार, नहीं फिफ्टीन बाय फोर कर देते हैं तो ये हो जाएगा चार तिया बारह, three point seven five something, कितना आ जाएगा थ्री पॉइंट सेवन फाइव। यानी कि इसमें तीन तो कंप्लीट चक्कर है, नहीं देखो ना यार, अस्सी सेकंड में एक चक्कर, अस्सी दूनी आठ दूनी सोलह, एक सौ साठ, एक सौ साठ सेकंड में दो चक्कर। देखो अस्सी सेकंड में एक राउंड, ठीक है ना, एट्टी इंटू टू कितना हो जाएगा, एक सौ साठ सेकंड में दो राउंड। अस्सी इंटू तीन देखिए कितना होता है, एट्टी इंटू थ्री यानी कि two forty second, two forty second में तीन राउंड।
है ना। अब अगर आप अस्सी इंटू फोर करोगे तो वो तीन सौ बीस सेकंड्स हो जाएगा। मतलब हमको तो तीन सौ तक देखना है ना, तीन सौ बीस तक नहीं जाना। तीन सौ सेकंड के तीन सौ सेकंड में हमको देखना है कितना displacement हुआ है। तो मुझे ये तो समझ में आ गया कि भैया दो सौ चालीस सेकंड में दो सौ चालीस सेकंड में तीन चक्कर पूरे कंप्लीट हो जाते हैं, एक राउंड, दो राउंड और तीन राउंड। और तीन राउंड में displacement कितना होगा, जीरो। आप यहां से चले थे, एक राउंड किया displacement जीरो, दो राउंड किया displacement जीरो, तीन राउंड किया displacement जीरो। तो दो सौ चालीस सेकंड में तीन राउंड आपने कर दिए, दो सौ चालीस सेकंड में आपने तीन राउंड लगा दिए, तीन राउंड लगा दिए, तो displacement कितना हुआ, displacement हो गया यहाँ जीरो। मान गए कि नहीं मान गए? हाँ सर। कितने सेकंड अभी बचे हैं? साठ सेकंड अभी बचे हैं, ठीक है। दो सौ चालीस में घूमकर आप यहीं आ गए हो, अस्सी सेकंड, एक सौ साठ सेकंड, दो सौ चालीस सेकंड में घूमकर आप यहीं पर आ गए हो। अब चलना है आपको साठ सेकंड और, तो बीस, बीस चालीस, बीस तिया साठ, मतलब अब आप कहां आ गए हो, आप यहां पर आकर बैठ गए हो। आप यहां से चले थे और यहां पर आकर बैठ गए हो। टोटल टाइम हो गया है तीन सौ सेकंड। वो पूछ रहा है कि displacement बता दो आप कितना होगा, तो बता दो ना यार, displacement नहीं बता सकते। अगर ये distance are है, ये आर है, ये रेडियस are है, रेडियस are है, तो ये कितना होगा, आर रूट टू होगा ना। तो आंसर क्या होना चाहिए, आर रूट टू। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था, कॉमन सेंस से कर दिया, कॉमन सेंस से कर दिया। I hope आपको समझ में आया होगा, नहीं आया तो पीछे आप वीडियो करिए, आपको समझ में आ जाएगा। बहुत प्यार से समझाने की कोशिश की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत आसान है, सबको बन गया होगा, बहुत आसान question. Aeroplane flies from minus four से सात, माइनस फाइव से दो, माइनस दो और आठ से माइनस तीन। displacement बताना है। पोजीशन और displacement वेक्टर पढ़ा था ना, पोजीशन और displacement वेक्टर पढ़ा था, हाँ। तो displacement वेक्टर बना लेते हैं, minus four minus minus four minus seven is minus eleven, sorry total displacement R two minus R one होता है ना, R two vector minus R one vector होता है। तो सेवन माइनस इलेवन होगा, तो सेवन माइनस फोर, सॉरी क्या बोल रहा हूं मैं, सेवन माइनस फोर होगा, तो seven minus of minus four is eleven, कितना आ जाएगा इलेवन, लिख देता हूं नहीं तो आप बोलोगे कैसे आ गया। Seven minus of minus four होगा ये एक कोऑर्डिनेट, दूसरा होगा minus two minus five, minus two minus of minus five होगा, ठीक। तीसरा होगा तीसरा होगा minus three minus three minus eight, ठीक। कितना हुआ भाई ये, सात चार ग्यारह, माइनस दो और प्लस फाइव, माइनस दो प्लस फाइव प्लस थ्री और minus three minus eight is minus eleven, आठ तीन ग्यारह है क्या, इलेवन थ्री माइनस इलेवन, ये है इलेवन थ्री माइनस इलेवन आ गया, बहुत आसान था। नेक्स्ट Let, अरे ये कुछ भी नहीं, ये क्वेश्चन कुछ भी नहीं है। Let x one and x two be the position of an object at time t one and t two, then its displacement denoted by a in delta time b is given by delta time b is given by the difference between the C and D position is. यहाँ पर a क्या बता रहा है, यहाँ पर आपको a बता रहा है displacement, ठीक है, B आपको बता रहा है टाइम का डिफरेंस, C आपको बता रहा है फाइनल पॉइंट और D आपको बता रहा है इनिशियल पॉइंट। तो आंसर आपका हो जाएगा B, कुछ भी नहीं था इस क्वेश्चन में, ठीक है। Next, can a body have zero instantaneous velocity and yet be accelerating? क्या किसी बॉडी के पास जीरो इंस्टेंटेनियस velocity होने के बावजूद भी क्या वो acceleration दिखा सकती है? बिल्कुल हो सकता है ऐसा। कैसे हो सकता है सर? देखिए मान लीजिए मैंने कोई बॉल ली, ये बॉल ली, इस बॉल को मैंने फेंका ऊपर की तरफ, ये बॉल घूमकर नीचे आ गई, ये बॉल घूमकर नीचे आ गई। इस पॉइंट पर velocity जीरो है, इस पॉइंट पर velocity क्या है, जीरो है। अरे आपने बॉल को फेंका, बॉल अपनी मैक्सिमम हाइट तक गई और वहां से घूमकर नीचे आ गई। Motion of direction direction of motion change हुआ तो आपकी बॉल ऊपर से घूमकर नीचे आने लग गई। मतलब इस मोमेंट पर जाकर, इस टाइम पर जाकर velocity of the ball zero है। बट क्या इसका acceleration भी जीरो हो गया क्या? क्या इसका acceleration भी जीरो है? नहीं, इस पर acceleration जी कॉन्स्टेंटली नीचे की तरफ लग रहा है। तो उस पर्टिकुलर मोमेंट पे, इस पर मैक्सिमम हाइट पर आप देखिए इंस्टेंटेनियस velocity जीरो है बट बॉडी एक्सेलरेट कर रही है, तो ऐसा हो सकता है। इसका आंसर क्या होगा? Yes, yes. दूसरे वाले क्वेश्चन का answer zero average speed but non zero average velocity. Zero average speed हो but non zero average velocity हो। अरे भाई मैंने आपको पढ़ाया था कि जो एवरेज speed होती है, जो एवरेज speed होती है वो हमेशा ग्रेटर देन और इक्वल टू एवरेज velocity होती है। और यहां पर यह बोल रहा है कि जीरो एवरेज speed हो but non zero average velocity हो, मतलब एवरेज velocity बड़ी हो जाए एवरेज speed से, एवरेज speed जीरो हो जाए और average velocity non zero value हो, मतलब one two three four five कुछ ऐसी वैल्यू हो, कैसे हो सकता है? पॉसिबल ही नहीं। तो ये आंसर क्या हो जाएगा? गलत। No, it is not possible. Negative acceleration yet be speeding up. Acceleration negative है फिर भी बॉडी एक्सेलरेट कर रही है, ऐसा हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है। मान लीजिए एक कार है आपके पास, ठीक है ना, ये कार है, इस डायरेक्शन को हम पॉजिटिव मानते हैं, इस डायरेक्शन को हम नेगेटिव मानते हैं, चाहे velocity हो, चाहे acceleration हो, चाहे displacement हो। हमारी जो कार है वो इस डायरेक्शन में, इसकी velocity है इस डायरेक्शन में चल रही है, नेगेटिव डायरेक्शन में। हमारी कार जो है वो नेगेटिव डायरेक्शन में चल रही है और इसके पास जो acceleration है वो भी क्या है, नेगेटिव डायरेक्शन में। Acceleration भी क्या है, नेगेटिव डायरेक्शन में है। तो जब velocity वेक्टर और acceleration वेक्टर की डायरेक्शन सेम होती है तो हमारा ऑब्जेक्ट एक्सेलरेट करता है। वही वो बोल रहा है कि अगर बॉडी के पास नेगेटिव acceleration है, ये नेगेटिव acceleration है, ठीक है ना, क्या फिर भी बॉडी एक्सेलरेट कर सकती है? बिल्कुल कर सकती है, अगर velocity भी क्या हो, नेगेटिव डायरेक्शन में हो। अगर velocity भी क्या हो, नेगेटिव डायरेक्शन में हो, तो हाँ ऐसा हो सकता है, यस पॉसिबल है।
Next, magnitude of average velocity be equal to average speed. हाँ हो सकता है, जब यूनिफॉर्म मोशन हो, जब यूनिफॉर्म मोशन होगा तो magnitude of average velocity equal to average speed हो जाएगा, ऐसा हो सकता है यूनिफॉर्म मोशन में। तो इसका आंसर भी क्या हो गया, yes it is possible. Next question, A body moves at a speed of hundred meter per second for ten seconds and then moves at a speed of two hundred meter per second for twenty seconds along the same direction. Average speed is, average speed is, speed निकालना है आपको, average speed आपको निकालना है average. Uh, a body moves at a speed of hundred meter per second. अच्छा, सौ मीटर पर सेकेंड से चल रही है, कितने टाइम के लिए, दस सेकेंड के लिए। distance कवर हो गया, टोटल distance ये, ठीक है। फिर चल रही है वो दो सौ मीटर पर सेकेंड के लिए, velocity इनटू टाइम बीस सेकेंड के लिए, ये हो गया distance, टोटल distance कवर आ गया। टोटल टाइम कितना हुआ, बीस सेकेंड और दस सेकेंड, तो बीस दस तीस। चलो ये हो जाएगा हजार, ये हो जाएगा दो दूनी चार, एक दो तीन डिवाइड बाय बीस और दस तीस। चलो वेरी गुड, चार हज़ार और हज़ार कितना हो जाएगा, पाँच हज़ार अपॉन तीस, जीरो से जीरो कट गया, तो five hundred by three metre per second is your answer, ठीक है ना। This is your average speed. क्या किया मैंने, कुछ नहीं किया, velocity into time, speed into time किया है, speed इनटू टाइम किया है, इससे distance निकल आता है। नेक्स्ट, अच्छा क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी देखेंगे हम, क्या है भाई इस क्वेश्चन में। Figure shows a particle from starting point A, ये है starting point A, travelling up to point B, A से बी जा रहा है, मान लो टी वन टाइम लग रहा है, ठीक है ना, at a speed S, S speed से जा रहा है, सी से जा रहा है, अच्छा up to B with with a speed S, then up to point C with a speed two S. अच्छा फिर यहाँ से यहाँ तक जा रहा है, मान लो टाइम टी टू लग रहा है और speed कितनी हो गई है, टू एस हो गई है। And finally up to A with a speed of three S. फिर सी से ए की तरफ आ रहा है, टी थ्री टाइम लग रहा होगा मान लिया हमने, और speed कितनी हो गई है, थ्री एस हो गई है। तो बोल रहा है एवरेज speed निकाल कर बताओ, ठीक है। एवरेज speed निकाल कर बताते हैं हम आपको। एवरेज speed क्या होता है, total distance upon total time taken, total distance upon total time taken. बस ये दिमाग में रखना फॉर्मूला, हमेशा आपसे क्वेश्चन बनते रहेंगे। Total distance upon total time taken, total time. अब मुझे बताओ टोटल distance कितना कवर हुआ है, टोटल distance कितना कवर हुआ है बताओ मुझे। ये कितना है एंगल, नाइंटी डिग्री, ठीक है ना। रेडियस दिया है क्या आपको, नहीं सर्कुलर दिया तो मैंने रेडियस मान ली कितनी है, आर है। चलिए आपका पार्टिकल ए से बी जा रहा है, ए से बी जा रहा है, कितनी distance कवर कर रहा है बताओ। एंगल दिया है, रेडियस दिया है, एंगल दिया है, रेडियस दिया है। चलो तो आर्क अपॉन रेडियस जो होता है, आर्क अपॉन रेडियस जो होता है वो हमें एंगल देता है कि नहीं देता, angle in radian, angle in radian मानते हो कि नहीं मानते? हाँ सर मानते हैं।
बिल्कुल मानते हैं, ठीक। तो हम बोल सकते हैं ये जो distance है, ये जो distance है ए से लेके बी तक, है ना, टोटल distance में लिख रहा हूँ क्या होगा, A B arc A B plus B C arc B C plus arc C A divide by total time, ठीक है ना, T one plus T two plus three three. चलिए भाई, तो ए बी आर्क लेंथ निकालते हैं पहले हम। ए बी आर्क लेंथ कैसे निकलेगी? <clears throat> एंगल इंटू रेडियस से निकलेगी। एंगल कितना है नाइंटी, लेकिन हमको चाहिए रेडियन में, तो उसको मैं पाई बाय टू लिख सकता हूँ बिल्कुल। तो pi by two into r, angle into r, देखो एंगल इंटू are करोगे तो आर का जाएगा, एंगल इंटू are करोगे तो आर का जाएगा, नहीं यही बात समझ में। देखो theta into r is equals to arc, बस ये याद रखना थीटा रेडियन में होना चाहिए, ठीक है ना। मैंने थीटा रेडियन में ले लिया पाई बाय टू, उसको मल्टीप्लाई कर दिया रेडियस से, तो pi by two into r is the distance A B arc, मतलब pi by two into r is the arc length A B. Similarly अब आपको वन ट्वेंटी डिग्री एंगल दिया हुआ है, वन ट्वेंटी डिग्री एंगल को अगर मुझे किसमें चेंज करना है रेडियन में, तो मुझे पाई बाय वन एट्टी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। पाई बाय वन एट्टी से कटेगा दो ही, छः दूनी बारह, छः दूनी बारह, छः तीन अट्ठारह, तो two pi by three angle कितना आ गया टू पाई बाय थ्री। फिर मैं एंगल को रेडियस से मल्टीप्लाई कर दूंगा, एंगल रेडियन में ऑलरेडी आ चुका है टू पाई बाय थ्री, उसको आर से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो आर का जाएगा बी सी। चलो तो बी सी आर्क भी मैंने निकाल लिया, B C arc is nothing but two pi by three into r, ठीक है, ओके। अब कौन सा एंगल बचा भाई, ये एंगल कितना होगा, नाइन्टी चला गया, वन ट्वेंटी चला गया, हम्म one twenty plus ninety plus ninety कितना होगा, इसको काटो भैया, इसको हटाओ यहाँ से, हटाओ, कितना हो जाएगा जीरो, नौ दो ग्यारह की एक हासिल एक, एक और एक, तो दो सौ दस डिग्री का एंगल हो चुका है। थ्री सिक्सटी में से दो सौ दस हटाओ तो आपको ये एंगल मिल जाएगा, तो थ्री सिक्सटी माइनस दो सौ दस किया हमने तो जीरो, छः में से एक गए पाँच बचा, तीन में से दो गए एक बचा, वन फिफ्टी डिग्री बचा गया। ये एंगल कितना आया वन फिफ्टी डिग्री। लेकिन भैया हमको डिग्री से लेना देना नहीं है, हमको रेडियन में चाहिए एंगल, तो वन फिफ्टी डिग्री को आप रेडियन में कैसे चेंज करोगे, पाई बाय वन एट्टी से मल्टीप्लाई करके। तो ये हो गया जीरो से जीरो घटा, तीन पाँच पंद्रह, तीन छंग अठारह, तो five by five pi by six कितना आ गया, five pi by six is the angle in radian. चलो भाई, तो यहां पर मैं निकालने वाला हूं अब सी ए आर्क, ठीक है। एंगल कितना आया five pi by six into r. ये आ गई भैया टोटल टोटल distance, जोड़ देना टोटल distance. अब टोटल टाइम की बात करें, टोटल टाइम कैसे निकलेगा, तो time is nothing but distance upon speed.
Time is nothing but distance upon speed. नहीं, अरे टाइम क्या होता है? टाइम होता है distance अपॉन speed, होता है कि नहीं होता? बिल्कुल होता है। चलो टी वन निकालें। T one is what? T one time आपको कब लगा है? जब आपने ए से बी की आर्क लेंथ कवर की है एस speed से। तो इसको मैं ए बी अपॉन एस बोल सकता हूं, बोल सकता हूं कि नहीं? Arc length A B upon S, arc length A B upon S, और वो कितना है? Pi r by two into S, ठीक है ना। चलो टी टू टाइम निकालें जरा। T two time is nothing but arc length B से सी जाने में आपको, बी से सी जाने में आपको जो distance आपने कवर की डिवाइड बाय जिस speed से ली टू एस, कितना हो गया? Two pi r by three two ज़ा six S. Similarly T three भी यहां निकाल लेते हैं। T three is nothing but जब आप सी से ए गए तो कितना distance कवर किया? Five pi r by six, यानी कि सी से लेके ए तक का arc length divide by time divide by किस speed से किया? थ्री एस से किया। हो हो हो, मतलब five pi r by six छः तिया अट्ठारह एस। ओके, टाइम भी आपके पास आ गया भाई, टोटल टाइम आपके पास आ गया, टोटल distance आपके पास है। क्या आप यहां से मुझे निकाल कर दे सकते हो? क्या क्या देना है सर? कौन सा कलर चूज करूं, कुछ नया कलर। क्या आप मुझे यहां से निकाल कर दे सकते हो? एवरेज speed दे सकते हो क्या? देते हैं सर, आओ एवरेज speed निकाल रहे हैं, ठीक है ना। टोटल distance कहाँ है? Pi r by two plus two pi r by three plus five pi r by six divide by total time. Total time is pi r by two s, pi r by two s plus two pi r by six s, two pi r by six s plus five pi r by eighteen s, five pi r by eighteen s, ठीक है। तो pi r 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 गया, ठीक है। एस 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 बाहर आ जाएगा तो एस तो रहने वाला है आंसर में, हम्म एस रहने वाला है आंसर में। तो one by two plus one by three plus one by six, one by two one by two plus one by three plus one by six divided by, नीचे क्या है, नीचे क्या है, one by two one by two plus one by six plus one by eight, one by eight नहीं वन बाई एटीन होगा, one by two one by six one by eighteen, one by two one by six one by eighteen, six plus one by eighteen, ठीक है ना। इसको सॉल्व करते हैं, इसका एल सी एम कितना आ जाएगा सिक्स, तो ये हो जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस वन डिवाइड बाय इसका आ जाएगा एटीन, तो दो नाम अट्ठारह, नाइन छः तीन अट्ठारह हो जाएगा वन, ठीक है। तो तीन और दो पाँच और एक छः, six by six one into eighteen by नौ और तीन, नौ और एक दस तीन तेरह, छः से छः कट गया, कितना आया एटीन बाय थर्टीन, और एक एस बच रहा था वो निकल कर ऊपर आएगा। जो नीचे से एस कॉमन था ना, ये देखो ये जो एस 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 था ये कॉमन निकल कर ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो कितना आ रहा है eighteen by thirteen, eighteen by thirteen, eighteen by thirteen है ना, एक हो जाएगा, ये बचेगा तेरह, बचेगा कितना पाँच पॉइंट तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तीन उनतालीस, तेरह चौको बावन, तेरह पना तेरह दूनी तेरह दूनी तेरह दूनी तेरह, अरे ऑप्शन क्या है one point five one point eight. चलो तो ये आया फिफ्टी, ये पाँच बचा, पॉइंट लगाया जीरो, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तीन उनतालीस, तेरह चौको बावन, तेरह तीन उनतालीस, फोर्टी नाइन, दस में से नौ गए, एक बचा, यानी एक ही बच रहा है, ये हुआ है। तो वन पॉइंट थ्री ऑप्शन में तो यहाँ पर आ रहा है दो, वन पॉइंट एट आ रहा है और वन पॉइंट फाइव एस आ रहा है, तो मेरे मेरे हिसाब से जो क्लोजेस्ट आंसर है वो वन पॉइंट फाइव एस होना चाहिए। चलो भाई, है ना, होता है कभी कभी भाई आपको आसपास के आंसर देखना पड़ते हैं। तो मैंने सॉल्व किया, एटीन बाय थर्टीन आया, उसको डिवाइड किया तो वन पॉइंट थ्री समथिंग आ रहा था, तो मैं समझ गया वन पॉइंट फाइव आंसर होना चाहिए। Next, an athlete swims the length fifty metre pool in twenty second. First half, अच्छा पचास मीटर की पूल की लेंथ है, बीस सेकंड में कवर कर देता है, and makes the return trip to the starting position in twenty two second. Determine average velocity in the first half. Average velocity निकालनी है फर्स्ट हाफ में, एवरेज velocity फर्स्ट हाफ में निकालनी है। फर्स्ट हाफ में भैया कितना distance कवर कर रहा है, पचास मीटर, ठीक है ना, इन ट्वेंटी सेकेंड्स, बीस सेकेंड में। ठीक है भाई, तो ये ट्वेंटी सेकेंड हो गया। क्या ये इसकी एवरेज speed हो गई? हाँ सर हो गई। एवरेज velocity हो गई, बिल्कुल हो गई। ठीक है, अब रिटर्न ट्रिप कर रहा है भैया, जा रहा है और रिटर्न ट्रिप कर रहा है, कितना लग रहा है बाईस second. Makes the return trip to the starting position. An athlete swims the length of fifty metre, पचास मीटर की लेंथ कवर करता है बीस सेकंड में, तो मैंने पचास बाई ट्वेंटी करके क्या निकाल लिया भैया, उसकी एवरेज speed निकाल दी first half of the swim में, first half of the swim में। फिर बोला है कि the second half of the swim में निकालो क्या होगी इसकी एवरेज speed. तो जब second half of the swim में वो तैर रहा है, जब वापस आ रहा है, तो वही पचास मीटर की जो distance है वो कवर कर रहा है बाईस सेकंड में। ऑब्वियसली बात है ना, थक गया होगा, ऑब्वियसली बात है थक गया होगा, स्विमिंग कर करके थक गया होगा, तो बाईस सेकंड उसको लग रहा है, तो एवरेज एवरेज velocity ये हो जाएगी। राउंड ट्रिप में क्या होगी एवरेज velocity, वो पूछ रहे हैं राउंड ट्रिप में।
राउंड ट्रिप में एवरेज velocity क्या होगी? भाई आप ए से चालू किए वापस बी पर ए पर आ गए, ए से चालू किए घूमकर वापस ए पर आ गए, तो टोटल displacement जीरो हो गया। तो तीसरे वाले केस में आंसर क्या हो जाएगा? Zero. Round trip, round trip में एवरेज velocity पूछ रहा है, ठीक है, टोटल distance नहीं निकालोगे, एवरेज speed निकालना है। क्या निकालना है? एवरेज speed निकालना हो जाता है वो। यहाँ पर आपसे राउंड ट्रिप में एवरेज velocity पूछ रहा है ना, हाँ देखो एवरेज velocity, राउंड ट्रिप में एवरेज velocity, तो टोटल displacement हो जाएगा जीरो राउंड ट्रिप में, आंसर हो जाएगा जीरो। ठीक है, क्लियर है? हाँ सर एकदम क्लियर है। चलो भाई, तो इसी के साथ हमारी ये dpp खत्म होती है। magnet brains की अपनी वेबसाइट है magnet brains dot com नाम नाम से, जहां पर आपको ऐसा वेब पेज देखने को मिलता है। जो भी कंटेंट आपको यूट्यूब पे प्रोवाइड किया जाता है सब फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, और वो यहाँ पर भी हम क्या करते हैं, अरेंज करके रखते हैं प्रॉपरली। अब जैसे आप नीट के स्टूडेंट हैं, जैसे आप नीट पर जाएंगे, क्लिक करेंगे तो देखिए मेरा पढ़ाया हुआ कंटेंट, मैम का पढ़ाया हुआ कंटेंट आपको यहाँ पर दिख जाएगा। मैंने आपका किया कि चलो फिजिक्स देख कर खोल कर देखते हैं, हमने फिजिक्स पे जैसे ही क्लिक किया तो मैंने जो लेक्चर्स लिए हैं वो यहाँ पर लाइन बाय लाइन अरेंज कर दिए गए। जैसे पहले हमारा लेक्चर, उसके बाद उसकी dpp, उसके बाद dpp का सोल्यूशन। अब आपका मन किया कि चलो लेक्चर खोल के देखते हैं, तो देखो मैं आपको पढ़ाता हुआ लेक्चर में दिख जाऊंगा। हमारी आइडियोलॉजी है कि हम कंप्लीटली फ्री एजुकेशन देने में बिलीव करते हैं, और फ्री का मतलब ये नहीं है कि कंटेंट से कॉम्प्रोमाइज़ किया होगा किया गया हो, कंटेंट एकदम टॉप नॉच आपको प्रोवाइड किया जाता है। बदले में हम भी थोड़ा सा प्यार, थोड़ा सा सपोर्ट आपसे चाहते हैं, और वो आप हमें कैसे दे सकते हैं, हमारे वीडियोस को लाइक करके, channel Magnet Brains I I T J E and NEET को सब्सक्राइब करके, और जितना ज़्यादा हो सके इन वीडियोस को आग की तरह फैला के शेयर करके, ठीक है। तो चलो इसी मैसेज के साथ करते हैं लेक्चर को खत्म। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक सावधान रहिए, सतर्क रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you very much.